हेलो दोस्तो स्वागत है हमारा चैनल में आज हम बात करने बाले हैं जेके सीर्स कमपानी का जेके ग्रीन बुलियन के बारे में दो दोस्तो सुरू करते हैं आज की विडियो जेके सीर्स कमपानी का जेके ग्रीन बुलियन यह एक हाइबरेट केबेज यानी अगर इस साल आप पता कोबी की खेती करना चाहते हैं या फिर पता कोबी की खेती करते हैं तो JK Sears Company का JK Green Bullion आपके लिए Best Option हो सकता है अब बात करते हैं इस भैराइटी की पता कोबी को कौन-कौन सी सीजन में खेती की जाती है तो दोस्तों यहाँ खरीप, रवी और समर सीजन में भी इस भैराइटी की पता कोबी की खेती की जा सकती है और बात करे कौन-कौन सी स्टेट में इसकी खेती हो सकती है तो यह इस प्रकार है की आंध्रप्रदेश अरुरांचल प्रदेश आसाम बिहार चतिस गर डेली गुजराद हरियाना हिमांचल प्रदेश जाम्मू कास्मीर जार्खन करनाटका केरल महराष्ट्र मैध्य प्रदेश मनिपूर मेगालय, मेजराम, नागलान, ओडिसा, पंजाब, राजस्तान, सिकीम, तामिलनाडो, तेलेंगाना, क्रिपूरा, उतराखन, उतरप्रदेश और वेस्ट बेंगल मैं भी इस भैराइटी का पता कोबी की खेती कर सकते हैं दोस्तों बात करते हैं इस भैराइटी की कोबी की खेती की तो यह दिखने में ग्रीन होता है और आठ सो ग्राम से डेड़ केजी तक कोबी की साइज आ सकता है दोस्तों और हमने इस भैराइटी की कोबी की खेती सेप्टेमर महीने से फबुरारी महीने के अंदर अंदर खेती किया था और रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों इसलिए हम आपको सजेशन करे हैं कि आप भी खेती कर सकते हैं आसा करते हैं कि हमारा एक्सप्रियंस आपकी कोबी की खेती में थोड़ा मदद करें अब बात करते हैं दोस्तों इस भैराइटी की बीच की जो प्राइस रेंज है वो दोस ग्राम एक पेकेट दो सो साथ रूपए प्रिंट रेट दिया गया है जबकि दोसो तीस रूपए में मैंने खरिदा था दोस्तों हो सकता है कि आपके एरिया में प्राइस तोला ज़्यदा या फिर कम में मिल सकता है अगर आप इस भरायाटी की पत्ता को भी सीड खरिदना चाहते हैं तो किसी भी सीड आप फोटिल लाज और सोब में आसानी से मिल सकते हैं दोस्तों आप उनलाइन भी इसे खरी सकते हैं दोस्तो और दोस्तो हमारी जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लिस लाइक कीजिए और चैनल में नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बैल आइकन है उसे भी प्रिस कीजिए दोस्तो और आपक